तेजस्वी यादव कहते हैं कि लालटेन और तीर छाप एक ही है, इसमें कोई अंतर नहीं है। और तब एक बार फिर चर्चा चल पड़ती है कि क्या राजद और JDU वाकई में अब अंतिम तैयारी में है कि कब दोनों अलग अलग पार्टी ना होकर एक पार्टी बन जाएं। एक दूसरे में विलय की चर्चा तो खूब चल रही है। पिछले कुछ दिनों से इस चर्चा को जोर भी मिला, जोर तब और मिला जब तेजस्वी यादव को इस बात की मतलब कि पावर दे दिया गया कि वे जब चाहे राजद का चुनाव चिन्ह लालटेन छाप को बदल सकते हैं, वे जब चाहे तब पार्टी के नाम को बदल सकते हैं। और उसके बाद चर्चा चल पड़ी कि राजद और JDU का एक में विलय हो जाएगा। अब तेजस्वी यादव कुर्नी में चुनाव प्रचार करने जाते हैं, वहां पर वो कहते हैं कि लालटेन और तीर छाप एक ही है, आप लोग अलग अलग मत समझिए और जो हुआ है उसको भूल जाइए और एक साथ मिलकर के आप लोग वोट दीजिए। और तब एक बार फिर से चर्चा जोर पकड़ती है कि क्या अब सब कुछ तैयारी हो चुकी है और अंतिम दौर में JDU और राजद का एक दूसरे के अंदर जो विलय होना है वो अंतिम दौर में पहुंच चुका है। और इसी चीज पर आगे हम बातचीत करेंगे, चर्चा करेंगे कि अगर JDU और राजद का एक में विलय होगा तब नीतीश कुमार का क्या होगा और तेजस्वी यादव क्या वाकई में तब मुख्यमंत्री बन जाएंगे। बाकी अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। यह वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार का एक ऐसा स्टार्टअप है जो आपको वन वे टैक्सी राइड और कार पूलिंग की सुविधा बेहद ही कम पैसों में उपलब्ध कराती है। मतलब कि अगर आप रोडवेज की टैक्सी से कहीं जाते हैं तो आपको सिर्फ एक तरफ का किराया देना होगा जो कि बेहद सस्ता होगा। और अगर रोडवेज के साथ आप यात्रा का आनंद लेना चाहते हैं तो प्ले स्टोर खोलिए, वहां पर रोडवेज नाम का ऐप होगा, उसे डाउनलोड कीजिए और यात्रा का आनंद लीजिए। अब हम लोग वापस आते हैं अपने खबर पर। कुर्नी के उपचुनाव में एक बात पर आप गौर करेंगे तब आपको पता चलेगा कि चुनाव तो नीतीश कुमार की पार्टी JDU लड़ रही थी, जबकि तेजस्वी यादव वहां पर नीतीश कुमार से ज्यादा एक्टिव थे। तेजस्वी यादव वहां पर नीतीश कुमार से ज्यादा रैली करते हैं, वहां पर नीतीश कुमार से ज्यादा भावनात्मक रूप से वहां की जनता से जुड़ने की कोशिश करते हैं और वो अपने ठेठ अंदाज में कहते हैं कि यादव टूटे वाला है क्या। वो कहते हैं कि एकदम फेर में लगा है सबकी, यादव को तोड़ देना है, यादव को अलग कर देना है। तो यादव सब बता दे कि यादव टूटेगा क्या कभी तेजस्वी के पास से या राजद के पास से। तब नीचे से यादव जी लोग शोर मचाकर बताते हैं कि ना, हम तेजस्वी से कभी नहीं टूटेंगे, कभी नहीं दूर होंगे। और उसके बाद तेजस्वी यादव वहां पर विश्वास दिलाते हैं कि JDU और राजद में कोई अंतर नहीं, JDU और राजद एक ही है। और वो कहते हैं कि लालटेन छाप हो चाहे तीर छाप हो, दोनों में कोई अंतर नहीं है, बल्कि दोनों एक ही है। और उसके बाद चर्चा चल पड़ती है कि क्या वाकई में अब अंतिम दौर में पहुंच चुकी है कि नीतीश कुमार की पार्टी JDU और दूसरी तरफ तेजस्वी यादव की पार्टी राजद, दोनों का एक में विलय हो जाएगा।
विलय की चर्चा तो बहुत पहले से चल रही है, आपने इसके बारे में सुना भी होगा, लेकिन एक बार फिर से तेजस्वी यादव ने जो कहा उसके बाद से चर्चा तेज हो गई। अब यहां पर एक एक करके पूरी कहानी समझिएगा। बताया गया कि दिल्ली में जब राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई तब वहां पर तेजस्वी यादव को ज्यादा पावर दिया गया। पावर क्या दिया गया? तो वो पार्टी का चुनाव चिन्ह और पार्टी का नाम कभी भी बदल सकते हैं, जबकि किसी भी अस्थायी पार्टी में ऐसा होता नहीं। कोई भी पार्टी जब बन जाती है उसको किसी पार्टी के साथ विलय नहीं करना होता, उसको बहुत लंबे समय तक राजनीति करनी होती है। तब उसके संविधान में ऐसा कोई नियम नहीं होता कि पार्टी संविधान इस बात की इजाजत किसी एक व्यक्ति को दे दे कि वो व्यक्ति जब चाहे पार्टी का नाम बदल दे, जब चाहे पार्टी का चुनाव चिन्ह बदल दे। लेकिन तेजस्वी यादव को ये पावर मिल चुकी है। अब आते हैं दूसरी बात पर। कहा गया कि दिल्ली में जगदानंद सिंह की मुलाकात लालू यादव से हुई। सिंगापुर जाने के पहले लालू यादव और जगदानंद सिंह एक दूसरे से बातचीत करते हैं और तब जगदा बाबू लालू यादव से कहते हैं कि जब विलय हो जाएगा तब नीतीश कुमार का क्या होगा, मतलब कि नीतीश कुमार को क्या जिम्मेदारी दी जाएगी, इसको लेकर के चर्चा हुई। और तब जब वहां के वहां से खबर निकलकर सामने आई कि ऐसी कुछ बातचीत हुई है, तब भी चर्चा चली कि वाकई में JDU और राजद के बीच अंदर अंदर खिचड़ी पक चुकी है, दोनों नेता तैयार हैं। और तेजस्वी जिस प्रकार से JDU के लिए कैंपेन कर रहे हैं, जिस प्रकार से वे JDU के लिए कह रहे हैं कि एकदम यादव मत टूटे, तीर और लालटेन एक ही है, दोनों एकजुट है और एक ही है, उससे प्रतीत होता है कि वाकई में अंदर खाने सब कुछ तैयार है। कब इसका ऐलान होगा इसके बारे में कोई जानकारी नहीं, लेकिन कहा जा रहा है कि 2024 के चुनाव के पहले, मतलब कि लोकसभा का जो चुनाव होगा उस समय में हो सकता है कि राजद और JDU दो पार्टियां ना हो, बल्कि दोनों पार्टियां एक पार्टी बन जाए और दोनों एक पार्टी बनकर चुनाव लड़े। और तब कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाकर पार्टी की कमान सौंप दी जाएगी और तेजस्वी मुख्यमंत्री बन जाएंगे। फिलहाल तेजस्वी यादव ने जब कहा कि लालटेन और तीर एक ही है, तब फिर से चर्चा चल पड़ी। वो यादवों को भरोसा दिलाते हैं कि जहां तीर छाप रहे, मतलब कि नीतीश कुमार का कोई नेता चुनाव लड़े, वहां पर भी यादव एकजुट होकर वोट दे, क्योंकि हम दोनों एक ही हैं, दोनों में कोई अंतर नहीं है। और तब इस बात की चर्चा फिर से जोर पकड़ने लगी। बाकी आपकी प्रतिक्रिया का इंतजार रहेगा। आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा। आगे जो कुछ नई जानकारी, जो कुछ नया अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक हम पहुंचाएंगे। आप Janta Junction के साथ बने रहिए। कैमरे के घन से हम खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।